Welcome viewers, आपका स्वागत है मेरे चैनल Jyoti's Recipe पर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Karva Chauth special sargi की थाली। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलता रहे। So now let's cook together. Pan में एक चम्मच तेल लेना है। एक Dalchini का टुकड़ा डालेंगे, दो Badi elaichi, दो Hari elaichi, दो Laung, एक चम्मच jeera, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ Adrak, तीन चार खड़ी लाल मिर्चें डालकर थोड़ी देर के लिए इन सबको हम भुनेंगे। सभी मसाले अच्छे से भुन जाने पर इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर डालेंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और पाँच से सात मिनट के लिए टमाटर को अच्छे से पकाएंगे। पाँच मिनट बाद टमाटर अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे और एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने देंगे। ठंडा होने पर मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करके पीस लेंगे। अब उसी पैन में हम butter डालेंगे, साथ ही साथ एक चम्मच तेल भी डालेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच garam masala और एक चम्मच kasuri methi डालेंगे और लो हीट पर अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें 250 ग्राम पनीर के पीसेस डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करके रोस्ट करेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। इन्हें हमें अच्छे से अलट-पलट करके गोल्डन ब्राउन होने देना है। पनीर अच्छे से सुनहरे हो गए हैं। अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे। उसी पैन में हम दो चम्मच तेल डालेंगे। इसी के साथ tejpatta डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच Dhaniya powder डालकर मिक्स करेंगे। सभी मसाले अच्छे से फ्राई हो जाने पर अब हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। मीडियम फ्लेम पर हम इसे चलाते रहेंगे पाँच मिनट के लिए।
अब हम इसमें मसाले वाला ही पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल हमारा अच्छा सा सेपरेट होते हुए दिख रहा है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक और रोस्ट किए हुए पनीर के क्यूब्स मिलाएंगे। सभी को मसाले में अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तरह से बिना लहसुन प्याज का टेस्टी पनीर बटर मसाला तैयार है। अब हम बिना प्याज लहसुन वाली आलू की सब्जी बनाएंगे। तो कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल लेना है। तेल गर्म होने पर एक चम्मच जीरा डालेंगे। इसी के साथ एक चम्मच बारीक किया हुआ धनिया पाउडर डालेंगे। इसी के साथ आधा चम्मच सौंफ का पाउडर डालेंगे। एक तेजपत्ता, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, चार से पाँच लाल खड़ी मिर्चें डालकर सभी को भून लेंगे। अब हमें इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ग्रेट करके डालना है, जैसा आप देख रहे हैं। इससे सब्जी अच्छी गाढ़ी बनती है। अब हम टमाटर को मसाले में अच्छे से मिक्स करेंगे और पकने देंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और मिक्स करेंगे। इसी के साथ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर मिक्स करेंगे। अब हम इसमें तीन से चार उबले हुए आलू डालेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाले में अच्छे से भूनते रहेंगे। एक कटोरी गर्म पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। आलू को हमें हल्का हल्का ब्रेक करना है, जिससे हमारी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी होगी। और इस तरह से हमारी आलू की सब्जी भी तैयार है बिना प्याज लहसुन वाली। अब एक कढ़ाई में एक दो चम्मच हम घी डालेंगे और एक कटोरी उसमें मखाने डालकर भुनेंगे। मखाने को हमें अच्छे से क्रंची होने तक भूनना है। अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे।
उसी कढ़ाई में हम और एक चम्मच घी डालेंगे और उसमें भी हम आठ से दस काजू फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई होने देंगे गोल्डन ब्राउन होते तक और फिर इन्हें भी एक प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह से हमें बादाम को भी फ्राई करना है। अच्छे से फ्राई हो जाने पर इन्हें बाहर निकालेंगे। अब हमारी सारी डिशेस रेडी हो गई है तो अब हम सरगी की थाली को कंप्लीट करेंगे इन डिशेस के साथ। खीरा खाने से शरीर में पानी की कमी नहीं होगी। फाइबर से भरपूर मखाना पेट को लंबे समय तक भरे रखेगा। एनर्जेटिक रहने के लिए अनार ज़रूर खाएँ। काजू बादाम में भी अच्छी मात्रा में कैलोरी है। सभी ड्राई फ्रूट्स व्रत के दौरान शरीर के लिए फ़ायदेमंद होंगे। करवा चौथ की सरगी में अंजीर को ज़रूर शामिल करें। पहली बार कर रही है करवा चौथ का व्रत तो सरगी में सेवई की खीर ज़रूर शामिल करें। बिना लहसुन प्याज वाली पनीर और आलू की सब्ज़ी भी तैयार है। इसे आप पूरी के साथ खा सकते हैं। सेब और केला पौष्टिकता से भरपूर इन फलों का सेवन करने से आपको भूख का एहसास नहीं होगा। नारियल पानी आपके शरीर को हाइड्रेट बनाए रखने में मदद करेगा। और अगर आप चाय के शौकीन हैं तो मसाले वाली चाय ज़रूर पिए। तो आपको ये सरगी की थाली ज़रूर हेल्पफुल रहेगी। आपको करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो मुझे उम्मीद है आपको ये recipe ज़रूर पसंद आई होगी। recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएँ। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। और अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई recipe के साथ।